नमस्कार, target with Alok online institute से मैं संदीप तिवारी TGT PGT की मैथ्स की क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूँ। अभी तक की क्लासेस में आपने कार्टेशियन प्रोडक्ट और ऑर्डर्ड पेयर तक पढ़ा था। आज की इस क्लास में हम अपनी परीक्षा को बेस्ड करते हुए उसके बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टेड टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है रिलेशन। शुरुआती दौर में मैंने आपको बताया था कि हमारी परीक्षा को रिलेट करते हुए फंक्शन हम सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। लगभग लगभग सभी के सभी टॉपिक फंक्शन पर बेस्ड होते हैं। बगैर फंक्शन पढ़े हम किसी टॉपिक को बहुत ही गंभीरता और बहुत अच्छी स्थिति में नहीं पढ़ सकते हैं। इसलिए फंक्शन को पढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और फंक्शन को पढ़ने के लिए हमें जरूरत किसकी होती है? रिलेशन की। बगैर रिलेशन जाने हम प्रॉपर फंक्शन नहीं पढ़ पाते हैं और रिलेशन को भी पढ़ने के लिए हमें कलेक्शन को जानने की आवश्यकता होती थी। कलेक्शन को समझाने के लिए सेट थ्योरी का अप्रोच आप लोगों ने पढ़ा। शुरुआत इसलिए सेट थ्योरी और सेट थ्योरी को भी समझाने के लिए आपने क्लासिफिकेशन नंबर्स के सीखे। मतलब एक सीक्वेंस सीरीज में ही चीजों को आप लोग यहाँ पर अप्रोच कर रहे हैं और उसी डायरेक्शन में आप चीजों को पढ़ रहे हैं, क्योंकि वैकेंसी आ चुकी है। तो अब कमर कस लेने की जरूरत है, हम सभी को दृढ़ प्रतिज्ञ होने की जरूरत है, अपने आप को निश्चित करने की जरूरत है कि हम सभी इस तैयारी के लिए अपने आप को डेवलप कर चुके हैं, अपने आप को रेडी कर चुके हैं कि नहीं। इसलिए एक सही सार्थक अप्रोच के साथ, एक सही पॉजिटिव पॉइंट के साथ आप अपनी प्रिपरेशन को अब बहुत ही सशक्त तरीके से तैयार स्टार्ट करना शुरू कर दीजिए। अपनी प्रिपरेशन में किसी भी प्रकार की कमी ना छोड़िए, क्योंकि ऐसे मौके जीवन में बहुत ही कम मिलते हैं। हम सब बहुत ही जीवन में परेशान रहते हैं कि हमें वास्तव में वो अवसर नहीं मिला, वो मौका नहीं मिला जिसमें हम अपने आप को सिद्ध कर सकें। अगर वास्तव में आप एलिजिबल हैं और वास्तव में आप डिजर्व करते हैं तो यह मौका आपके लिए आपका ही है। अगर देखा जाए जीवन में ऐसे मौके मैंने कहा बहुत कम बार आते हैं, इसलिए इसको खोने मत दीजिए। आप सभी लोग बहुत ही पॉजिटिव माइंड के साथ, बहुत ही सार्थक अप्रोच के साथ अपनी तैयारी को सशक्त बनाना शुरू करिए। एक सही स्ट्रैटेजी को फॉलो करिए। पढ़ने के दौरान भी उसी स्ट्रैटेजी को, उसी अप्रोच को आपको अप्लाई करना है। जैसे मैंने कहा कि मैं आज जो टॉपिक शुरू करने जा रहा हूं जिसका नाम रिलेशन है, रिलेशन को भी पढ़ने के लिए, रिलेशन की उपयोगिता को समझने के लिए हमने एक सीक्वेंशियल सिस्टम आपके सामने एक्सप्लेन किया कि इसके आगे इसकी क्या जरूरत है और यह किससे डेवलप्ड हुआ है, इसको भी जानने की जरूरत है। क्योंकि मैंने शुरुआत में भी कहा कि बहुत ही इंटरेस्टेड और बहुत ही अवेयर टॉपिक होता है, मतलब लगभग सभी के सभी रिलेशन के बारे में जानते हैं। कोई बच्चा जैसे ही पैदा होता है तुरंत वह किसी न किसी रिलेशन के अंडर आ जाता है। वह किसी का बेटा बन जाता है, वह किसी का भाई बन जाता है, वह किसी का पोता बन जाता है, मतलब किसी न किसी एक रिलेशन के अंडर जरूर आता है। हम लोग इसी रिलेशन को यहाँ पर एक प्रकार से मैथमेटिकली मतलब कलेक्शन के बिहाफ पर पढ़ने जा रहे हैं। हम इस पूरे सेशन के दौरान आपको रिलेशन से संबंधित जो जो आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है, जो जो हमारे रिक्वायरमेंट की, हमारी रिक्वायर्ड चीजें हैं, उनके बारे में हम एक एक करके कुछ चीजों को लिस्ट कर रखे हैं और वही वही मैं आपको चीजें समझाने की कोशिश करूंगा। इस पूरे सेशन के माध्यम से मैं आपको रिलेशन की डेफिनेशन और कॉन्सेप्ट समझाऊंगा कि क्या यह प्रोसेस होता है, इसका क्या अप्रोच होता है।
बाइनरी रिलेशन हमारे सिलेबस, हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा है, उसका अप्रोच क्या होता है, इनवर्स रिलेशन किसको कहते हैं और किसी एक रिलेशन का इनवर्स हम कैसे डिस्क्राइब या डेवलप करते हैं, किसी एक रिलेशन की डोमेन और रेंज को कैसे हम फाइंड कर पाते हैं और इसकी पूरी क्लासिफिकेशन हम कैसे कर पाते हैं, कैसे कैटेगरी निर्धारित कर पाते हैं। इस कैटेगरी में कुछ हमने अपने हिसाब से चार प्रकार के रिलेशन के हिसाब से कैटेगरी निर्धारित करी है, जिसमें reflexive, symmetric, symmetric, transitive and equivalence relation. हालाँकि आप किताबों को देखते हैं, सीट को देखते हैं तो आपको लगता है इसकी भी और फर्दर कैटेगरीज पॉसिबल हो सकती हैं, लेकिन मुख्य रूप से यही तीन कैटेगरी बाद में इक्विवेलेंस रिलेशन में डेवलप हो जाती हैं। मुझे इतने को ही पढ़ने की आवश्यकता होती है। इतनी सारी बातें पढ़ करके ही हम आगे के अप्रोच, आगे के टॉपिक को अपना हम स्ट्रॉन्ग कर पाएँगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं रिलेशन से। रिलेशन, जैसा कि मैंने बताया कि हम अपने डेली लाइफ से भी रिलेट करेंगे और मैथमेटिकली भी इसको हम रिलेट करने की कोशिश करेंगे और इस पूरे कॉन्सेप्ट को आज की सेशन के बाद हमें मानेंगे कि हमारे लिए बहुत ईजी हो गया और बहुत ही आसान हो गया। इसी उम्मीद के साथ मैं इस पढ़ाई को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। आप ऐसे एक समझने की कोशिश करिए, रिलेशन को जनरली एक लेटर आर से डेवलप किया जाता है, आर से एक्सप्लेन किया जाता है। आर को एक्सप्लेन करने के लिए पहले तो दो कलेक्शन निर्धारित किए जाते हैं। सपोज करिए एक कलेक्शन ए है, दूसरा कलेक्शन हमारे पास बी है। इस ए से बी के बीच के डिफरेंस के संबंध को एक्सप्लेन किया जाता है by an by a statement. किसी एक स्टेटमेंट जिसको हम लोग यहाँ पर आर कह रहे हैं, और इस आर का मतलब, इस आर की जो मीनिंग होगी उसको हम लोग अपने हिसाब से यहाँ पर मेंशन करेंगे। जैसे मान लीजिए किसी स्कूल में एक बच्चों का कलेक्शन था, बच्चों का कलेक्शन मतलब उनकी क्लास में एक कलेक्शन हमारे पास ए था। कुछ बच्चे यहाँ पर सपोज करिए ए बी सी डी इस टाइप के बैठे हुए थे। बाहर इन बच्चों के पेरेंट्स इनका वेट कर रहे थे कि कब इनकी छुट्टी हो, इनको लेके जाएँ। तो हमने देखा कि एक दूसरा कलेक्शन हमारे पास पेरेंट्स का था जिसमें फादर्स बैठे हुए थे, या हम कह सकते हैं कि पेरेंट्स बैठे, अब सपोज करिए फादर्स ही बैठे हुए थे, इनका नाम सपोज करिए पी था, क्यू था, आर था, एस था, इस टाइप से यहाँ पर लोग बैठे हुए थे। हमारे स्कूल प्रशासन ने एक व्यवस्था करी कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी वर्क करे कि बच्चा रिलेट करे अपने आप को किसके साथ, इस कलेक्शन के एलिमेंट्स के साथ, जिससे वह रिलेट कर पाए उसके साथ वह चला जाए। उस रिलेशन को एक्सप्लेन किया गया is son of, is son of, एक डिफरेंस, एक एक्सप्रेशन जनरेट किया गया इज सन ऑफ। अब यहाँ पर हर एलिमेंट जो बच्चों के रूप में है, यह प्रत्येक एलिमेंट्स के साथ अपना एक पेयर जनरेट करेगा। उस पेयर में वह फिट कर रहा है, वह उस पेयर के अंतर्गत आ रहा है, तब तो वह रिलेशन में आएगा, अन्यथा वह रिलेशन में नहीं आएगा। सपोज करिए इस लड़के ए ने अपना रिलेशन अपनी पेयरिंग पी के साथ करी और पता चला उसको कि वह पी का सन नहीं है, इसका मतलब वह पी के साथ रिलेट नहीं करेगा।
मान लीजिए इसने अपना एक पेयर क्यू के साथ जनरेट किया और पता चला उसे कि वह क्यू का सन है, तो मैं लिख सकता हूं कि यहां पर ए आर क्यू। इसका मतलब हम यहां पर कह सकते हैं कि जहां पर हम यहां पर कह सकते हैं ए, अब समझिए इस आर का मतलब क्या है, is son of, is son of Q. A इसका मतलब रिलेटेड है क्यू से और ए सन है क्यू का, क्योंकि यहां पर ए रिलेट कर रहा है क्यू के साथ। अब यहां पर मैं बताऊंगा कि जो ए है वह पहले सेट ए से बिलोंग कर रहा है, जबकि जो पी है या क्यू है वह क्यू दूसरे सेट बी से बिलोंग कर रहा है। इसका मतलब हम एक रिलेशन एक पेयर के माध्यम से डेवलप कर पाए हैं। इसी तरह से सपोज करिए बी ने अपने आप को चेक किया तो पता चला वह पी का सन था, ऐसे सी ने चेक किया तो वह एस का सन था, डी ने चेक किया कि वह आर का सन था। तो हमने देखा कि जो रिलेशन डेवलप हुए ए का क्यू के साथ हुआ है। ऐसे बी का आपने देखा कि बी जो है रिलेट करा है पी के साथ, बी रिलेटेड विथ पी। इसी तरह से हमने नोटिस किया जो सी था उसने रिलेट किया अपने आप को एस के साथ। ऐसे हमने देखा कि डी रिलेट किया अपने आप को आर के साथ। तो यहाँ पर रिलेशन का एक ऑर्डर्ड पेयर जनरेट होगा। उस ऑर्डर्ड पेयर में आप देखोगे तो आपको ए रिलेट करता हुआ दिखेगा किसके साथ, क्यू के साथ। तो ए की पेयरिंग क्यू के साथ होगी, बी की पेयरिंग यहाँ पर पी के साथ होगी, सी की पेयरिंग यहाँ पर एस के साथ होगी और फाइनली डी की पेयरिंग यहाँ पर आर के साथ होगी। तो जो हमारे रिलेशन के हिसाब से अपनी अपनी पेयरिंग जनरेट कर रहे थे उनके थ्रू यहाँ पर इस टाइप का एक रिप्रेजेंटेशन बनकर सामने आया है। अब आपने देखा कि इस स्थिति में सारे के सारे एलिमेंट्स इधर के सभी के सभी अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ मैच करे हैं, वो उस रिलेशन के अंदर आए हैं, अंडर में आए हैं, इसलिए वह एक ऑर्डर्ड पेयर जनरेट किए हैं। अब ऐसी ही स्थिति हम लोग और अलग-अलग सिचुएशंस में देख सकते हैं। सपोज करिए मैंने कहा कि यहाँ पर कुछ सिटी का कलेक्शन था, कुछ शहरों का कलेक्शन था जिसको हमने यहाँ पर सेट ए से इंडिकेट किया। यहाँ पर कुछ कंट्रीज का कलेक्शन है जिसको हमने सेट बी से कंटेन किया, डिफाइन किया। मान लीजिए मेरे पास इन सिटी में सपोज करिए यहाँ पर दिल्ली है, यहाँ पर मेरे पास न्यूयॉर्क है, यहाँ पर मेरे पास सपोज करिए कोलंबो है और यहाँ पर मेरे पास सपोज करिए इस्लामाबाद है। और मैंने यहाँ पर देखा कि कुछ देशों का कलेक्शन था। देशों के कलेक्शन में हमने नोटिस किया कि यहाँ पर सबसे पहले श्रीलंका था, एक कंट्री है श्रीलंका, आप जानते हैं। एक कंट्री यहाँ पर मैंने देखा कि इंडिया है, हमने देखा USA, United State of America है और फाइनली हमने देखा कि पाकिस्तान है। अब हमने अनुभव किया कि यहाँ पर जो अलग-अलग यहाँ पर एलिमेंट्स हैं, मतलब एक तरह से मान लीजिए मैंने एक रिलेशन यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक्सप्लेन किया, उस रिलेशन का नाम था सपोज करिए is city of, is city आपके हिसाब से मैंने एक रिलेशन डेवलप किया। अब ये डेली सबके साथ एक पेयर जनरेट करेगा, अपने आप को चेक करेगा कि हम किसके सिटी हैं। पता चला Delhi is the city of India.
तो दिल्ली किसके साथ रिलेट कर गया? इंडिया के साथ रिलेट कर गया, इंडिया के साथ यहाँ पर रिलेशन में आया। New York is the city of USA, तो न्यूयॉर्क किसके साथ रिलेट कर गया? यूएसए के साथ रिलेट कर गया। Colombo is the city of Sri Lanka, तो हमने देखा कोलंबो किसके साथ रिलेट कर गया? श्रीलंका के साथ। Finally Islamabad the city of the Pakistan, तो हमने देखा कि इस्लामाबाद किसके साथ रिलेट कर गया? पाकिस्तान के साथ रिलेट कर गया। तो ये पूरा जो कलेक्शन था, जो पेयर था, वह एक रिलेशन के अंडर आ रहा है। उस रिलेशन को आपने एक डेफिनेशन के माध्यम से, एक स्टेटमेंट के माध्यम से प्रेजेंट किया है। तो मतलब हम ऐसे समझ गए होंगे कि मेरे पास दो कलेक्शन होते हैं, उन कलेक्शन के बीच एक स्टेटमेंट जो होता है उन अलग-अलग एलिमेंट्स को आपस में संबंधित कराने का काम करता है, जिससे हम रिलेशन को डिस्क्राइब कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अब मेन बात यहाँ पर हो गई कि रिलेशन की एक्चुअल डेफिनेशन क्या बनकर आएगी। आप देखिएगा, रिलेशन को समझाने के लिए हम लोग सबसे पहले एक लेटर कैपिटल आर का यूज करेंगे। आर के का यूज हम रिलेशन को एक्सप्लेन करने के लिए करेंगे। कहेंगे कि R of A is to B, मतलब मान लीजिए मेरे पास दो नॉन एम्प्टी सेट हैं ए एंड बी, तो हम अगर एक रिलेशन डेवलप करने जा रहे हैं from A to B, then R को हम डिफाइन करेंगे। आर को डिफाइन करने से भी पहले हम कहेंगे कि R will always be the subset of A cross B. ध्यान दीजिएगा, what is the A cross B? That is the Cartesian product या Cartesian product of the A cross A and B. The set A और बी के जो कार्टेशियन प्रोडक्ट में हमें ऑर्डर्ड पेयर मिलेंगे, उन ऑर्डर्ड पेयर का हमेशा रिलेशन के जो ऑर्डर्ड पेयर होंगे वो सब सबसेट होंगे। मतलब आप ऐसे समझ गए होंगे कि जो हमारे पास यहाँ पर रिलेशन के अंडर ऑर्डर्ड पेयर आएँगे, they will always be the subset of the Cartesian product between the two sets. जो हमारे पास दोनों सेट दिए गए उनके ऑर्डर्ड पेयर के हमेशा सबसेट बन पाएँगे, मतलब उसके बराबर हो सकते हैं, उससे कम हो सकते हैं, बट उससे ज्यादा कभी भी नहीं हो सकते हैं। इसकी डेफिनेशन ऐसे भी दी जा सकती है, हम कहेंगे R means, R means, R का मतलब यहाँ पर इज रिलेटेड विथ, हम ऐसे लिखेंगे इज रिलेटेड विथ, मतलब इस रिलेटेड को हम अपनी कंडीशन यहाँ पर फुलफिल करेंगे। कभी यहाँ पर इज सन ऑफ होगा, कभी इज सिटी ऑफ होगा, इज ग्रेटर देन होगा, इज लेस देन होगा, इज मल्टीपल ऑफ होगा, इज फैक्टर ऑफ होगा। इस प्रकार की अलग-अलग परिस्थितियों से हम लोग यहाँ पर चीजों को एक्सप्लेन करेंगे। कहेंगे कि the some elements of the set A related with some this condition, some specified situation with another set of the B, दूसरे सेट के कुछ एलिमेंट्स के साथ रिलेट कर जाते हैं। तो this is the actual definition of the relation under the Cartesian product of the two sets. मतलब दो सेट्स के कार्टेशियन प्रोडक्ट के थ्रू ही हम लोग रिलेशन को डिस्क्राइब करते हैं। जो जो हमारी सिचुएशन को फुलफिल करते हैं, जो जो भी हमारी डिमांड को पूरा करते हैं, वही रिलेशंस के अंडर आते हैं। तो आप इस चीज को समझने की कोशिश करिएगा, यही हमारा रिलेशन का कॉन्सेप्ट है जो मैंने अभी आपको बताने की कोशिश करी है। यह जरूरी नहीं कि दो अलग-अलग सेट पर ही डिस्क्राइब किया जाए, यह एक ही सेट पर भी डिस्क्राइब करा जा सकता है। मैं कुछ सर्टेन एग्जाम्पल्स लूंगा जिससे कि आपको यह सारी चीजें कंफर्म वे में आसान तरीके से समझ में आएगी। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए मैंने एक सेट लिया ए, और ए के पास कुछ एलिमेंट्स है, सपोज करिए वन टू थ्री फोर। एक दूसरा सेट मेरे पास है, सपोज करिए बी, जिसके पास मान लीजिए थ्री फोर एंड सिक्स, यहाँ पर तीन एलिमेंट्स हैं, कंसीडर करिए। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर एक रिलेशन आर को एक्सप्लेन किया गया है इज, मैंने कहा यहाँ पर हम कुछ ऐसे मेंशन कर दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, हम रिलेशन को कुछ इस प्रकार से डिफाइन कर रहे हैं और आपसे आर्डर्ड पेयर यहाँ पर कहा जाएगा। मतलब देखिए प्रोसेस कई सारे होते हैं। आर मीन्स ए बी इसने कहा such that A is greater than B and each A B belongs to, या हम कह सकते हैं ईच ए बी अलग अलग, क्योंकि दोनों अलग अलग सेट के पार्ट हैं, तो मुझसे यहाँ पर दिया गया कि A belongs to capital A and B belongs to capital B. इस प्रकार से रिलेशन को मेंशन किया गया। या डायरेक्ट हमसे कह देता कि R means, R means is greater than, simply लिख देता कि इज ग्रेटर देन, तब भी हम इसका मतलब वही रियलाइज करते जो कि ऊपर लिखा गया है थोड़ी सी डेफिनेशन के माध्यम से, अदरवाइज इस स्टेटमेंट के माध्यम से दोनों का अर्थ लगभग एक ही है। अब ऐसी दशा में सबसे पहले देखा मैंने मेरे पास सेट ए था, दूसरा सेट मेरे पास बी था। ए के पास मैंने एलिमेंट्स नोटिस किए तो वन है, टू है, थ्री है और फोर है। बी के अगर एलिमेंट्स की बात की जाए तो थ्री है, फोर है और सिक्स है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम ऑर्डर्ड पेयर की बात करेंगे तो ऑर्डर्ड पेयर अगर हम कार्टेशियन प्रोडक्ट से इन दोनों के बीच के हिसाब से हम रिलेट करें तो what about the A cross B. A cross B अगर हम लोग समझें तो आप समझ गए होंगे कि चार एलिमेंट्स इसके पास हैं, तीन एलिमेंट्स इसके पास हैं, तो वन थ्री बनेगा, वन फोर बनेगा, वन सिक्स बनेगा, टू थ्री बनेगा, टू फोर बनेगा, टू सिक्स बनेगा, थ्री थ्री बनेगा, थ्री फोर बनेगा, थ्री सिक्स बनेगा, four three, four four and four six बनेगा, जो कि हमारे कार्टेशियन प्रोडक्ट के अंडर आएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर उन पेयर्स की जो कि हमारे रिलेशंस में आ रहे हैं, मतलब हमारी कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहे हैं, जिसमें कहा गया कि A is greater than B, A is greater than B. अब आप समझने की कोशिश करिए, क्या वन थ्री से ग्रेटर है? नहीं। वन फोर से नहीं, वन सिक्स से नहीं, चलिए टू थ्री से नहीं है, टू भी किसी से ग्रेटर नहीं है, थ्री थ्री से नहीं है, थ्री फोर से भी नहीं है, थ्री सिक्स से भी नहीं है। केवल एक एलिमेंट जैसे कि फोर थ्री, मैंने लिखा four three comes under our relation, हमारे रिलेशन के अंडर आ रहे हैं। मतलब कौन रिलेशन में आ रहा है? केवल फोर एंड थ्री, बिकॉज इसका एक ही एलिमेंट है जो इसके किसी एक एलिमेंट से बड़ा है। तो हमारे रिलेशन के अंडर केवल एक ऑर्डर्ड पेयर आ रहा है, जबकि कार्टेशियन प्रोडक्ट पे आपने देखा तो फोर थ्री जा ट्वेल्व ऑर्डर्ड पेयर हम लोग जनरेट यहाँ पर कर सकते हैं।
अब यहीं पर मान लीजिए लिखा होता greater R equal to, suppose करिए लिखा होता ग्रेटर आर इक्वल टू, तो आप देखिए वन किसी के साथ इक्वल भी नहीं है, टू किसी के साथ इक्वल भी नहीं है, थ्री के साथ एक पेयर बन सकता था जो कि आपका थ्री कामा थ्री हो जाता, तो थ्री कामा थ्री भी आता, फोर कामा थ्री भी आता और फोर कामा फोर भी आता, क्योंकि फोर फोर के इक्वल भी है। तो मेरे पास यहाँ पर यह दूसरे रिलेशंस आर टू हम इसको एक्सप्लेन कर दें, क्योंकि इसके बिहाफ पे जब यहाँ पर कहा जाता कि greater than R equal to, अगर सपोज करिए यह सिचुएशन बन जाती तो उस समय तीन एलिमेंट्स यहाँ पर जनरेट हो जाते, जिसके हिसाब से हम इस रिलेशन को डिस्क्राइब कर पाते, समझ पाते। अब आप थोड़ा सा और देखिएगा, मान लीजिए मुझसे कहा गया कि एक सेट ए है और ए के अंडर कुछ एलिमेंट्स है, सपोज करिए वन है, टू है, थ्री है, फोर है, और मुझे कहा गया कि explain a relation R of A B such that A divides B, A divides B, मतलब यहाँ पर and each A B belongs to capital A, मतलब उसी एक ही सेट के पार्ट हैं। अब आप देखिए इसमें यहाँ पर क्या सिचुएशन बन पाएगी, इस रिलेशन को कैसे एक्सप्लेन कर पाएंगे, बात को समझने की कोशिश करिए आप सभी लोग। हमने देखा कि जो मेरे पास अब एक ही सेट के ऊपर डिपेंडेंट सारी सिचुएशंस हैं। अब इसके पास देखिए कुल एलिमेंट्स हमने देखा कि वन है, टू है, थ्री है और फोर है। इधर भी हमने देखा कि वन है, टू है, थ्री है, फोर है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब अगर जैसे हम लोग बात करते सबसे पहले ए क्रॉस बी की, तो आपको पता है कि यहाँ पर ए क्रॉस बी में कुल मिला के सिक्सटीन ऑर्डर्ड पेयर जनरेट होंगे, बट मुझे इनसे मतलब है जिसमें पहला एलिमेंट्स दूसरे को डिवाइड कर सके, पहला एलिमेंट केवल दूसरे को डिवाइड करके कर सके, मुझे उससे केवल मतलब रहेगा। तो आपको पता है कि वन हमेशा सभी का फैक्टर होता है, वन सबको डिवाइड कर सकता है। तो हम पहला ऑर्डर्ड पेयर क्या लेंगे भाई, इसको छोड़ दिया मैंने, मैं केवल आर की बात कर रहा हूं। तो आर में सबसे पहले आप वन वन लिख सकते हैं क्योंकि वन वन को डिवाइड कर सकता है, वन टू को डिवाइड कर सकता है, वन थ्री को भी डिवाइड कर सकता है, वन फोर को भी डिवाइड कर सकता है। चलिए टू जो है क्या वन को कर सकता है? नहीं, लेकिन टू टू को कर सकता है। टू जो है फोर को कर सकता है, यस फोर को कर सकता है। अब थ्री की बात किया जाए तो थ्री केवल थ्री को कर सकता है और फोर केवल फोर को कर सकता है। इस तरह से हम लोग उन्हीं पेयर्स को रखे हैं जिन पेयर्स ने इस कंडीशन को सेटिस्फाई किया है, जिसमें पहले एलिमेंट्स ने दूसरे एलिमेंट्स को डिवाइड कर सकने की एफर्ट रखी है, क्षमता रखी है। हमने उसको उसको उठा के मतलब कुल 16 ऑर्डर्ड पेयर से फोर टू फोर मतलब कुल आठ ऑर्डर्ड पेयर मेरे रिलेशन के अंडर आ रहे हैं। अब इनमें से कोई भी जो पेयर है उसको हम अगर एक्सप्लेन करना चाहें, हम ऐसे कह सकते हैं कि टू रिलेटेड फोर, जैसे इसको अगर हम लोग ले रहे हैं तो इसको हम टू कॉमा फोर की जगह पर ऐसे भी कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं कि आर ऑफ टू फोर, यहाँ पर आर टू फोर के बीच में बन रहा है, मतलब टू आर का मतलब क्या है, divides, two divides four, two can divide the four, मतलब दो चार को डिवाइड कर सकता है।
हमारी परीक्षाओं में और हमारे पैटर्न के हिसाब से अगर देखा जाए तो इन रिलेशन का एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी होता है। एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन तो था ही कि वन वन को डिवाइड कर सकता है, वन टू को डिवाइड कर सकता है, वन थ्री को कर सकता है, वन फोर को डिवाइड कर सकता है। परीक्षा में अगर इस तरह से जैसे टू ने टू को डिवाइड किया, टू ने फोर को डिवाइड किया, थ्री ने थ्री को डिवाइड किया, फोर ने फोर को डिवाइड किया, यह पॉसिबिलिटी, इसको हम कहते हैं arrow diagram representation. Arrow diagram से आप इंफॉर्मेशन देख करके इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, इस पेयर को डेवलप कर सकते हैं। जो पेयर ऑर्डर बनकर आ रहे हैं, आप चाहें तो इस डायग्राम की हेल्प से भी इनको डिस्क्राइब कर सकते हैं। इसी तरह से डायग्राम का रिप्रेजेंटेशन एक और होता है जिसमें हम ग्राफिकली इस रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ग्राफिकली करने के लिए हमारे पास एक प्रोसेस होता है, उसमें आपको बनाना नहीं होता है, वो बनी बनाई इंफॉर्मेशन आती है, उसमें से आपको रिलेशन को एक्सप्लेन करना पड़ता है, निकाल कर दिखाना पड़ता है। मैंने कहा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से इस प्रकार से आपको बनाना पड़ेगा। यहाँ पर जो पहला रहेगा वह वर्टिकल और जो दूसरा रहेगा वह हॉरिजॉन्टल। यहाँ पर ए था, इसको हमने कहा ए ही है क्योंकि दोनों सेट एक ही थे, दोनों में वन टू थ्री फोर वहाँ पर आते। अब सारी पॉसिबिलिटी हम लोग यहाँ पर जितने भी ऑर्डर्ड पेयर की बन जा सकने की होती है उसको हम लोग सबसे पहले यहाँ पर मेंशन करें। देखिए कितने हो सकते हैं। ये ऑर्डर्ड पेयर कुछ इस प्रकार से आपका जो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कुछ इस प्रकार का रहेगा, जिसमें आपको मैं बता दूँ जो जो एलिमेंट्स रिलेशन में आ रहे हैं उनकी जगह पर वन लिखा जाता है और जो जो नहीं आ रहे हैं उनकी जगह पर अक्सर जीरो लिखा जाता है। तो अगर मान लीजिए मैंने देखा था कि हमारे रिलेशन में वन वन के साथ रिलेटेड था, टू वन टू के साथ भी था, वन थ्री के साथ भी, वन फोर के साथ भी था, टू टू के साथ रिलेटेड था, फोर के साथ रिलेटेड था, थ्री थ्री के साथ था, फोर फोर के साथ था, बाकी सारे प्लेसेस पर सपोज करिए जीरो रखा गया था। पेयरिंग करनी है तो सबकी पेयरिंग पॉसिबल थी। कैसे? वन वन की थी, वन टू की थी, वन थ्री की थी, वन फोर की थी, टू वन की थी, टू टू की थी, टू थ्री की थी, टू फोर की थी। इसी प्रकार से सबकी पेयरिंग कार्टेशियन प्रोडक्ट में डेवलप करी जा सकती थी। अब यह फिगर दिया, उसने कहा कि explain the each ordered pair of the relation, और हमसे यह भी कह सकता है कि under which relation they are managed, मतलब किस रिलेशन के बिहाफ पर दोनों को व्यवस्थित किया गया था, ऑर्डर्ड पेयर को एक्सप्लेन किया था। हो सकता है आपको वह डेफिनेशन भी बतानी हो कि पहला एलिमेंट दूसरे के साथ किस प्रकार से संबंधित है, यह बात भी बताने पर क्वेश्चन बन सकता है। तो आपने देखा यहाँ पर आप कह सकते हैं वन वन के साथ बन रहा है, वन टू के साथ बन रहा है, वन थ्री के साथ बन रहा है, वन फोर के साथ बन रहा है, टू टू के साथ बन रहा है, टू फोर के साथ, थ्री थ्री के साथ, फोर फोर के साथ। इस तरह से रिलेशन यहाँ पर मेंटेन किया गया है, मैनेज किया गया है। तो यह बात आई होप आप सभी को समझ में आई होगी कि रिलेशन को हम लोग इस तरह से रिलेट कर सकते हैं। आगे बढ़िए, एक और हम लोग लेते हैं। सपोज करिए मैंने कहा कि मेरे पास एक सेट है ए, इसके पास कुछ एलिमेंट्स है, सपोज करिए टू है, फोर है, सिक्स है और मान लीजिए एट है। अब हम यहाँ पर एक दूसरा सेट ले रहे हैं, सपोज करिए बी है, जिसके पास मैंने कहा कि, अम, वन है, टू है, थ्री है। अब हम आपसे कह रहे हैं कि एक रिलेशन के थ्रू हम ऑर्डर्ड पेयर को एक्सप्लेन करें। मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पर सपोज करिए मैंने कहा कि हम रिलेशन एक मैनेज कर रहे हैं और उसको हम कई तरह से, जैसे मैंने आपसे कहा कि आप इज डिफाइंड बाय से भी कर सकते हैं, इज यहाँ पर देखिए मैंने लिखा कि मीन्स भी लिखिए, जैसे मीन्स लिखिए, इज मीन्स आर मीन्स, मैंने लिखा is multiple of, is multiple of. Multiple मतलब आप जानते हैं कि गुणज होता है, मतलब वह पहाड़े में आता है। जैसे थ्री के मल्टीपल्स क्या होंगे, सिक्स होगा, नाइन होगा, मतलब थ्री खुद भी होगा, सिक्स होगा, नाइन होगा, ट्वेल्व होगा, फिफ्टी, थर्टी, ट्वेल्व, फिफ्टीन, ये सब तो मल्टीपल हो गए थ्री के। तो अगर पहला दूसरे का मल्टीपल है तब हम इसको हम लोग यहाँ पर लेकर चलेंगे, उसके हिसाब से रिलेशन को दिखाएंगे। यहाँ पर पहला सेट मान लीजिए ए था, दूसरा सेट मान लीजिए बी था, इसके एलिमेंट्स क्या थे, टू थे, फोर था, सिक्स था और एट था। इसके एलिमेंट्स की बात किया जाए, वन था, टू था, थ्री था। अब यहाँ पर हम देखेंगे पेयर के हिसाब से सोचा जाए तो पेयर तो सभी पॉसिबल थे। ऑर्डर्ड पेयर हम लोग यहाँ पर सबके सब कार्टेशियन प्रोडक्ट को ग्राफिकली भी देख करके समझ सकते हैं, लेकिन हमको उन्हीं उन्हीं पेयर्स को सेलेक्ट करना है जिस जिस पेयर में जिस जिस पेयर में पहला दूसरे का मल्टीपल हो, अर्थात पहला दूसरे की पहाड़े में आता हो। जैसे टू वन के पहाड़े में आएगा, बिल्कुल आएगा, टू टू के पहाड़े में जरूर आएगा, क्या टू थ्री के पहाड़े में आएगा, नहीं आएगा। फोर वन के पहाड़े में आएगा, यस आएगा। फोर टू के पहाड़े में आएगा, जरूर आएगा। क्या फोर थ्री के पहाड़े में, नहीं। सिक्स वन के पहाड़े में आएगा, यस सर्टेन आएगा। सिक्स टू के पहाड़े में आएगा, सर्टेन आएगा। सिक्स थ्री के पहाड़े में भी आएगा। एट वन के पहाड़े में आएगा, टेबल्स में आएगा, जरूर आएगा। एट टू के भी टेबल्स में जरूर आएगा। तो अगर हम रिलेशन की बात करें तो रिलेशन देखिए हमारे पास कौन कौन से ऑर्डर्ड पेयर दे रहा था, टू वन दे रहा था और टू टू दे रहा था, फोर वन दे रहा था, फोर फोर, फोर टू दे रहा था, फोर और थ्री सिक्स देखा जाए तो वन के साथ भी बन रहा था, सिक्स टू के साथ भी बन रहा था, सिक्स थ्री के साथ भी बन रहा था, एट हमने देखा वन के साथ भी बन रहा था, टू के साथ भी बन रहा था। ये सारे के सारे ऑर्डर्ड पेयर हमारे रिलेशंस के अंडर आएंगे, रिलेशंस के थ्रू यहाँ पर एक्सप्लेन करे जा सकते हैं। आई होप ये चीज़ आप लोग समझ पाए होंगे कि कैसे इस प्रकार के रिलेशन को हम लोग यहाँ पर एक्सप्रेस कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो मतलब इसी यही व्यवस्था है, यही रिलेशन को प्रेजेंट करने का तरीका है, इसी हिसाब से रिलेशन को हम एक्सप्लेन करते हैं। अब एक एक करके चीज़ों को हम और आगे बढ़ाते हैं जिससे कि हर बात को आप सीख सके, हर फैक्ट को आप क्लियर कर सकें। अगला पॉइंट मैंने जो लिखा था that was the binary relation. देखिए ध्यान से कि बाइनरी रिलेशन क्या होता है। बाइनरी रिलेशन कुछ एक ऐसा रिलेशन है आर जिसमें जो ऑर्डर्ड पेयर हो that is A of A हो।
Such that each A belongs to set A. Suppose करिए एक सेट ए था जिसके थ्रू यहाँ पर बिलोंग करते थे, मतलब पहले ऑर्डर्ड पेयर के दोनों एलिमेंट सेम हो। अगर हम इनको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें तो ग्राफिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में यहाँ भी सेट ए रहेगा, यहाँ भी सेट वही ए रहेगा। यहाँ पर मान लीजिए ए था तो इसका भी ए रहे, यहाँ पर मान लीजिए बी हो तो इसका भी बी ही रहे, सी हो तो इसका भी सी रहे। तो मतलब अगर हम पॉइंट करते जाएँ कोऑर्डिनेट के हिसाब से तो हमें एक डायगोनल प्राप्त हो, मतलब एक विकर्ण प्राप्त हो। इस टाइप का रिलेशन जो बनता है वह आपका बाइनरी रिलेशन कहा जाता है। बाइनरी रिलेशन आपके एग्जाम से पूछा जाता है कि आप बाइनरी रिलेशन किसको कहेंगे, तो आप कहेंगे कि एक ऐसा ऑर्डर्ड पेयर रिलेशन से जो प्राप्त हुआ है, जो मिला है, जिसमें पहला और दूसरा एलिमेंट सेम हो, ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने पर एक डायगोनल जनरेट करे तो उसको हम बाइनरी रिलेशन कहते हैं। हम उसको बाइनरी रिलेशन से एक्सप्लेन कर सकते हैं। आई होप ये समझ में आया होगा। आगे बढ़िएगा, अगला पॉइंट हम यहाँ पर लिख रहे हैं इनवर्स रिलेशन। इनवर्स रिलेशन, अब किसी एक डेफिनेशन के मीडियम से सपोज करिए मैंने एक रिलेशन डेवलप किया, यहाँ पर कोई हम एक्सप्रेशन और कोई कंडीशन नहीं दे रहे हैं, डायरेक्ट हम ऑर्डर्ड पेयर आपको दे रहे हैं। सपोज करिए वन फाइव से रिलेट कर रहा था, वन थ्री से रिलेट कर रहा था, वन सेवन से रिलेट कर रहा था, टू फोर से रिलेट कर रहा था, टू थ्री से रिलेट कर रहा था। इस प्रकार से मान लीजिए एक रिलेशन हमने यहाँ पर आपको दिया। अब इस समय अगर मैं आपसे कहूँगी, कहूँ यहाँ पर कि find R inverse, find R inverse, R inverse हम लोग फाइंड कर सकते हैं, बट उसके पहले हम ये समझ लें, अगर मेरे पास एक आर है जो कि ए बी है, ए बी है such that each A B belongs to capital A, suppose करिए एक ही सेट के पार्ट हो, अलग-अलग सेट के पार्ट हो, इसमें ऐसी कोई कंपलसरी सिचुएशन नहीं है। Then what about R inverse, या हम ऐसे कह दें कि मान लीजिए, चलिए इसमें इसी तरह से लेकर हम आपको एक्सप्लेन करते हैं, then R inverse will be B of A, जो ऑर्डर्ड पेयर बनेगा वह सिंपली कन्वर्ट हो जाएगा, जो ए था वह बी बन जाएगा और बी आपका ए बन जाएगा, such that each A B belongs to capital A. अब आपको ध्यान में रखना होगा, कभी-कभी ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि पहला पहले सेट का पार्ट है, दूसरा दूसरे सेट का पार्ट है, तो जैसे ही बी ए बनेगा तो बी तब भी दूसरे सेट का पार्ट रहेगा और ए पहले सेट का पार्ट रहेगा। मतलब आपको कुछ नहीं करना है, बस ऑर्डर्ड पेयर की लोकेशन बदल देनी है। एलिमेंट्स को जो एक्स एक्सिस पर है, समझिए कोऑर्डिनेट के हिसाब से, उसको वाई एक्सिस का बना देना है, वाई एक्सिस को आपको एक्स एक्सिस का बना देना है, ऑटोमेटिकली रिलेशन का इनवर्स जनरेट हो जाएगा। अब यहीं पर मान लीजिए मुझे इनवर्स करना होता तो मैं लिखता फाइव कामा वन, मैं लिखता यहाँ पर थ्री कामा वन, मैं लिखता यहाँ पर सेवन कामा वन, फिर लिखता मैं फोर कामा टू और फाइनली थ्री कामा टू। इस तरह से हम लोग रिलेशन का इनवर्स डेवलप कर सकते थे, इनवर्स हम फाइंड कर सकते थे। आपकी परीक्षा में आपसे ऐसे प्रश्न पूछे जाएँगे कि आपको रिलेशन दिया जाएगा और रिलेशन को एक्सप्लेन करा जाए, कराया जाएगा और आपसे इनवर्स पूछा जाएगा। तो आई होप ये चीज आप समझ पाए होंगे कि इनवर्स कैसे निकाला जाता है। अब हम बात करते हैं डोमेन एंड range of relation, domain and range of relation. मैं आपको इसको समझाता हूं, पहले डोमेन और रेंज का कॉन्सेप्ट समझिएगा कि डोमेन क्या है और रेंज क्या है। डोमेन एक प्रकार की लोकेशन है, डोमेन एक प्रकार का एग्जिस्टेंस है। जैसे मान लीजिए हम लोग कहीं किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पर हैं और हम सभी एक ही प्रकार से सबके सब संबंधित हैं, हम अपने परिवार में हैं, तो हम सभी का एक डोमेन है। अनदर फैमिली है, उसका अपना एक सर्टेन डोमेन है। हम परिवार के साथ मान लीजिए एक गांव एक शहर में रहते हैं तो हम सभी एक डोमेन में रहते हैं, और कोई दूसरे गांव शहर का व्यक्ति या कलेक्शन वह एक अनदर डोमेन है। हम एक सिटी में रहते हैं या हम कह सकते हैं हम एक स्टेट में, हम एक डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, हम एक स्टेट में रहते हैं, तो हर लेवल पर हम एक डोमेन बनते चले जाते हैं। हम कंट्री में हैं तो हम एक डोमेन में हैं, किसी अनदर कंट्री के लोग अनदर डोमेन में होंगे। तो डोमेन एक प्रकार की ऐसी सराउंडिंग हो गई जहां पर सभी लोग एक नियम कानून को फॉलो करते हों। मान लीजिए अगर किसी क्राइम के लिए या किसी पर्टिकुलर वर्किंग के लिए एक ही स्ट्रैटेजी, एक ही पॉसिबिलिटी सबके लिए बन रही है, कोई एक क्राइम करे तो वही उसकी सजा उसी को वही मिलती हो जो अनदर पर्सन को मिलती है, तो सबके सब एक ही देश के नागरिक माने जा रहे हैं और सबकी एक ही पॉसिबिलिटी बन रही है। आप अगर कोई क्राइम करिए तो जो सजा आपको मिलेगी वही प्राइम मिनिस्टर करेगा, तो उसको भी वही सजा मिलेगी। यह बात क्लियर है। इसका मतलब हम सभी एक डोमेन में हैं। लेकिन कभी-कभी आप देखते हैं कि आप जा रहे थे, अचानक वहां पर बैरिकेडिंग लगी है, पता चले कि फला वीआईपी पर्सन या मंत्री जी का काफिला गुजर रहा है, तो हम लोग वहां पर रुक जाते हैं। अर्थात इस समय हम अपने आप को अनुभव करते हैं हम दूसरे किसी डोमेन में हैं, वो किसी दूसरे डोमेन में है। किसी कॉन्फ्रेंस हॉल सेमिनार में जाएं तो हमारे बैठने का अरेंजमेंट और किसी अनदर के बैठने के अरेंजमेंट से अलग हो, उनके बैठने के लिए सिटिंग अरेंजमेंट वीआईपी या वीवीआईपी व्यवस्था के हिसाब से हो, हमारे लिए कॉमन हो, तो हम दूसरे डोमेन में आ गए, वो दूसरे डोमेन में आ गए। कहने का मतलब डोमेन एक प्रकार का लोकेशन है, एक प्रकार का कलेक्शन है, एक पर्टिकुलर सिचुएशन पर डिपेंड करते हुए कलेक्शन है। अब एक डोमेन हम देखते थे जिसको हम एक सेट बोलते थे, एक दूसरा डोमेन जिसको हम अनदर सेट बोलते थे, दोनों के बीच में एक प्रॉपर डेफिनेशन उनका एक सर्टेन रिलेशन जनरेट करता था। अब मान लीजिए हमने कोई एक रिलेशन बनाया, तो रिलेशन बनाने के लिए आपने दो कलेक्शन ऑब्जर्व किए। अब उन दो कलेक्शन में से जो रिलेशन डेवलप हुआ उसका डोमेन क्या होगा? मतलब आपने देखा था पहले सेट के कुछ एलिमेंट्स दूसरे सेट के कुछ एलिमेंट्स के साथ रिलेट करते थे, तो जो पहले सेट के एलिमेंट्स यूज करे जाते हैं वो आपके डोमेन के एलिमेंट्स कहलाते हैं, जो दूसरे सेट के एलिमेंट्स यूज किए जाते हैं वो आपके रेंज के एलिमेंट्स कहलाते हैं। अब सपोज करिए, मान लीजिए मैंने एक रिलेशन लिखा आर, जो किसी बिहाफ पर मुझको प्रोवाइड कर रहा है one two one four one five two three two four two five. अब हम आपसे कहें कि इस रिलेशन का डोमेन क्या होगा, इस रिलेशन का डोमेन क्या होगा, तो आप लिखोगे डोमेन ऑफ आर. हम लिखेंगे domain of R will be इसके पहले एलिमेंट्स। अब रिपीट तो करेंगे नहीं, वन लेंगे और टू लेंगे, तो दो ही एलिमेंट्स हमारे डोमेन में आ रहे हैं। देखिए वन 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 तो एक वन, टू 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 तो एक टू। रेंज ऑफ आर, तो यहाँ पर रेंज अगर हम लोग निकालें तो रेंज हमारे पास हो जाएगा two four two three Two three four and five, two three four and five, क्योंकि हमें चार पांच चार एलिमेंट्स मिल रहे हैं, टू भी मिल रहा है, फोर भी मिल रहा है, थ्री भी मिल रहा है और फाइव भी मिल रहा है। तो हमारे रेंज के अंडर कौन कौन से आए, two three four and five आया। तो कभी भी आपको कोई रिलेशन आपको दिया जाए, चाहे अभी जो भी हमने रिलेशन आपको अलग-अलग तरीके के डिफिनीशंस पर पढ़ाए, उनके किसी भी रिलेशन का आप डोमेन फाइंड कर सकते हैं और रेंज फाइंड कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन के मीडियम से हम इस चीज को प्रॉपरली समझने की कोशिश करेंगे। जैसे देखिए आपके पास एक क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं यहाँ पर, और इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है। कहा गया let A be the set of the first five natural number and R be a relation on A defined as follows. मतलब मेरे पास इसके सोल्यूशन की बात किया जाए तो मेरे पास कह रहा है एक सेट ए है, जिस ए के पास पहले पांच नेचुरल नंबर हैं, पहली पांच प्राकृतिक संख्याएं हैं जो कि वन टू थ्री फोर और फाइव हैं। आपको पता है एक रिलेशन जनरेट किया जा रहा है ए का ए से ही, एक रिलेशन अर्थात दूसरा सेट भी आपके पास क्या कंटेन करेगा, वही same to same one two three four और फाइव ही कंटेन करेगा। जो रिलेशन को एक्सप्लेन किया गया है by an ordered pair X Y जो कि रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, वह किस कंडीशन पर बेस्ड हो कि एक्स ग्रेटर देन वाई हो। क्वेश्चन क्या पूछा है, डोमेन ऑफ आर इनवर्स और रेंज ऑफ आर। तो इसका मतलब सबसे पहले मुझे रिलेशन आर डेवलप करना पड़ेगा, उसके ऑर्डर्ड पेयर निकालने पड़ेंगे, उसका रेंज भी निकालना है और जो आर इनवर्स है उसका हमें डोमेन फाइंड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप आर के लिए बात करिए, आपकी जो कंडीशन है एक्स ग्रेटर देन वाई होना चाहिए, उसके बिहाफ पे देखिए क्या वन किसी के साथ रिलेट करेगा, नहीं। क्या टू के किसी के साथ रिलेट करेगा, यस वन के साथ करेगा। क्या थ्री किसी के साथ करेगा, यस किसके साथ, वन के साथ करेगा, टू के साथ करेगा। फोर किसी के साथ करेगा, यस वन के साथ करेगा, टू के साथ करेगा और थ्री के साथ करेगा। फाइव किसी के साथ करेगा, यस अपने को छोड़कर सबसे करेगा, टू के साथ, थ्री के साथ और फोर के साथ करेगा। तो हमारे रिलेशन आर के अंडर कौन कौन आए बताइए, वन किसी के साथ नहीं आया तो टू से शुरुआत हुई, जो कि टू किसके साथ आ रहा है, वन के साथ आ रहा है क्योंकि टू ग्रेटर है वन से। थ्री किसके साथ आ रहा है, थ्री टू के साथ आ रहा है, सॉरी वन के साथ आ रहा है, वन के साथ भी आ रहा है क्योंकि वन से भी ग्रेटर है और टू से भी ग्रेटर है। बताइए थ्री हो गया, फोर किसके किसके साथ, फोर वन के साथ भी आ रहा है, फोर टू के साथ भी आ रहा है और फोर थ्री के साथ भी आ रहा है। फाइव किसके किसके साथ, खुद को छोड़कर वन के साथ, टू के साथ, थ्री के साथ और फोर के साथ। तो इस तरह से हमारे रिलेशन के अंडर ए इतने ऑर्डर्ड पेयर जनरेट हुए हैं। अब जो रिलेशन आर है, दूसरा क्वेश्चन जो पूछा है कि इसका रेंज क्या है। मान लीजिए मुझसे यहीं पर रेंज निकालना होता तो मैं आराम से इस समय यहाँ पर रेंज ऑफ आर निकाल सकता हूँ। रेंज ऑफ आर निकाल सकते, देखिए क्या हो जाएगा। आप रेंज ऑफ आर निकालना है तो सिंपल सी बात है, आप सेकंड एलिमेंट्स को कंसीडर करेंगे। हमारे पास वन दिख रहा है, डिफरेंट डिफरेंट टू दिख रहा है, थ्री दिख रहा है और फोर दिख रहा है। तो हम लोग लिखेंगे वन टू, थ्री और फोर, ये हमारे रेंज हो गए किसके, रिलेशन के। पहला क्वेश्चन जो पूछा था domain of the R inverse, इसके लिए मुझे आर इनवर्स सोचना होगा। आर इनवर्स मतलब जो सेकंड एलिमेंट है वो फर्स्ट बन जाएगा, मतलब हमें डोमेन सोचना है तो हमें जो इसका सेकंड है उसको फर्स्ट कंसीडर करना पड़ेगा। लेकिन कंफ्यूजन आपको ना हो इसलिए हम सबसे पहले आर इनवर्स निकाल देते हैं। आर इनवर्स देखिए क्या क्या हो जाएगा, वन टू हो जाएगा, वन थ्री हो जाएगा, टू थ्री हो जाएगा, वन फोर हो जाएगा, इसके बिहाफ पर टू फोर हो जाएगा, थ्री फोर हो जाएगा, वन फाइव हो जाएगा, टू फाइव हो जाएगा, थ्री फाइव हो जाएगा एंड फोर फाइव हो जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा, हालांकि ना भी लिखते तो चलता, हम लोग उसके सेकंड को फर्स्ट मान लेते और उसी के हिसाब से हम लोग एक्सप्लेन कर देते तब भी सारी बातें बन जाती। मान लीजिए मुझसे कहा जाए कि डोमेन आप, डोमेन आप हमको फाइंड करना था आर इनवर्स. अब इसका डोमेन निकालने के लिए हम लोग एलिमेंट्स कैसे मेंशन करेंगे, हम लोग किसको किसको ले सकते हैं, देखिए हम पहले एलिमेंट्स अर्थात वन ले सकते हैं, वन के बाद हम टू ले सकते हैं, टू के बाद हम केवल थ्री ले सकते हैं और हम फाइनली फोर ले सकते हैं। तो वन टू थ्री फोर यहाँ पर डोमेन ऑफ आर इनवर्स भी हो रहा है और वन टू थ्री फोर यहाँ पर रेंज ऑफ आर भी हो रहा है। तो इसके लिए आपको रेंज निकालने के लिए आर का आर प्लान करना था और डोमेन आर इनवर्स का निकालने के लिए हमें आर इनवर्स प्लान करना था। तो आई होप ये चीज आपको समझ में आई होगी कि अगर हमसे कभी किसी रेंज रिलेशन का रेंज पूछे, डोमेन पूछे, उसके इनवर्स का पूछे, हम लोग आराम से कर सकते हैं। कुछ और प्रश्नों के माध्यम से भी इस कॉन्सेप्ट को हम और क्लियर करते हैं, आप लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। जैसा देखिए कहा गया find the find the inverse relation R inverse in each of the following cases. Case दो दिए गए हैं। पहले केस में कहा गया कि आपको डायरेक्टली रिलेशन दे दिया है, पहला केस जो पहला सोल्यूशन है उसके अंडर आपको डायरेक्ट रिलेशन दे दिया है, जिस रिलेशन में वन का टू के साथ पेयरिंग है, वन का थ्री के साथ पेयरिंग है, टू की थ्री के साथ पेयरिंग है, थ्री की टू के साथ पेयरिंग है और फाइव की सिक्स के साथ पेयरिंग है। हमको डायरेक्ट आर इनवर्स पता करना है तो हम आर इनवर्स सिंपली यहां पर लिख देंगे, टू का one, three one, three two, two three और फाइनली सिक्स फाइव। तो डायरेक्ट हम लोग लिख सकते हैं यहां पर आर इनवर्स। सेकंड को थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा। सेकंड में देखिए क्या बोला है, कहा है कि एक्स वाई मतलब जो ऑर्डर्ड पेयर होगा एक्स वाई पे डिपेंड करेगा। X Y belongs to natural number, दोनों प्राकृतिक संख्याओं नेचुरल नंबर से बिलोंग करनी चाहिए। बस इसमें ए हो कि एक्स प्लस टू वाई हमारा एट के इक्वल हो। इसका मतलब जो टू आई होगा will always be even number, क्योंकि दो से मल्टीप्लाइड हो रहा है, मतलब हमेशा सम संख्या होगी। अब सम संख्या में सम जुड़ेगा तभी तो सम आएगा ना, सम में विषम तो जुड़ने पर सम आएगा नहीं। इसका मतलब टू हमेशा सम संख्या होगी और सम संख्या भी होगी, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि जुड़कर आठ ही हो रहा है, इसका मतलब सम संख्या आपकी बड़ी लिमिटेड, अर्थात एक्स की वैल्यू दो हो सकती है, चार हो सकती है, छह हो सकती है, आठ तो होगी नहीं, क्योंकि जीरो हमारे पास नेचुरल नंबर नहीं लेना है हमको, होता ही नहीं है। अब अगर यहां पर टू हो गया तो टू में क्या ऐड होगा, टू थ्री जा सिक्स, मतलब अगर हम y की जगह थ्री रख दें तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू मिलकर एट हो जाएगा। ऐसे अगर हम यहाँ पर फोर है मेरे सामने, अगर मैं यहाँ टू पुट कर दूं तो टू टू जा फोर, फोर टू कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर और फोर फोर कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, तो फोर टू बन सकता है। यहाँ अगर सिक्स लिया तो टू वन जा टू, मतलब यहाँ पर हम वन लिख दें तो टू वन जा टू, टू हो जाएगा, वन सिक्स मिल करके यहाँ पर, अ, सिक्स टू मिल करके कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो जो ऑर्डर्ड पेयर हमारे रिलेशन में आ रहे हैं वो आपके टू थ्री बन सकते हैं, फोर टू बन सकते हैं और सिक्स कामा वन बन सकते हैं। ये हमारे रिलेशन के अंडर आ रहे हैं। कौन कौन, टू थ्री, आप चेक करो, टू प्लस थ्री टू जा सिक्स, एट हो गया, फोर प्लस टू टू जा फोर, एट हो गया, सिक्स प्लस वन टू जा टू, एट हो गया। अब मुझे इसका इनवर्स फाइंड करना हो तो सिंपली हम फाइंड कर सकते हैं। हम लिखेंगे थ्री टू, हम लिखेंगे टू फोर, हम लिखेंगे वन सिक्स। आपसे अगर मान लीजिए हमसे इसका डोमेन करने को कहे, जैसे आर का मान लीजिए डोमेन आपसे कहता करने को, आप डोमेन आराम से निकाल सकते थे। देखिए डोमेन क्या हो जाएगा, डोमेन ऑफ आर, सिंपली आप सेट के एलिमेंट्स को कंसीडर करिए, हमको टू मिलेगा, फोर मिलेगा और सिक्स मिलेगा। मान लीजिए मुझसे रेंज ऑफ आर कहता, रेंज ऑफ आर कहता, तो रेंज में भी देखिए टू मिल रहा है, वन मिल रहा है, थ्री मिल रहा है, मतलब तीनों एलिमेंट्स वन टू थ्री मिल रहे हैं। ऐसे हम इनवर्स का भी डोमेन और रेंज आराम से फाइंड कर सकते हैं। जो भी हमसे कहा है हम उसको आराम से यहाँ पर निकाल सकते हैं। आई होप ये चीजें आपको समझ में आई होगी कि कैसे इसका सिस्टम डेवलप हो रहा है। अब अगर ये चीजें आपने समझी है तो मैं यहाँ पर एक एक्सप्लेनेशन आपको दे रहा हूँ, आप इसको देखिए और देख करके खुद से डिसाइड करके हमें रिस्पॉन्स करिए कि आप किस तरह से इसको परफॉर्म कर सकते हैं। एक सर्टेन होमवर्क आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसको नोट करिए आप सब लोग अपनी कॉपी में। क्वेश्चन क्या है इसको मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन है कि हमारे पास एक रिलेशन दिया है जो कि दो सेट्स, सेट ए है सेट बी है। ए के पास two three four five and six है, बी के पास वन टू थ्री है। अब हमको कहा है कि x is equal to two y होना चाहिए, मतलब मुझे y को कुछ ऐसा लेना है कि अगर उसको हम दो से मल्टीप्लाई करें तब जाकर के x के एलिमेंट्स के बराबर हो पाए। वो टू अगर मैं चाहूं तो वन के साथ रिलेट कर सकता हूं। कैसे? वन टू जा टू इसके बराबर हो जाएगा। फोर को हम चाहें तो टू के साथ रिलेट कर सकते हैं, सिक्स को चाहें तो हम थ्री के साथ रिलेट कर सकते हैं। इस प्रकार से हम एक सर्टेन ऑर्डर्ड पेयर रिलेशन के बिहाफ पर डेवलप कर सकते हैं, बना सकते हैं। दूसरा देखिएगा, एक सेट आपको एक ही दिया हुआ है, one two three four five six seven, defined by x y belongs to R, x is relatively prime to y, x y के साथ रिलेटिवली प्राइम हो, मतलब उसके साथ संबंधित अभाज्य हो। आपको इसको एक्सप्लेन करना है। एक ऐसे ऑर्डर्ड पेयर जनरेट करने हैं जैसे कि टू थ्री के साथ बन जाए, टू फाइव के साथ बन जाए, टू सेवन के साथ बन जाए। आप इसको देख करके एक ऑर्डर्ड पेयर एक्सप्लेन करिए, डिफाइन करिए। तीसरा देखिए लिखा है five six seven eight ten twelve fifteen sixteen eighteen, क्या दिया, defined by x divides y.
मतलब पहला एलिमेंट्स दूसरे को डिवाइड कर सके। डिवाइड कर सके, जैसे फाइव देखिए टेन को डिवाइड कर सकता है, फाइव फिफ्टीन को डिवाइड कर सकता है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगला एक क्वेश्चन देखा जाए, एक बढ़िया क्वेश्चन देखिए आपको दिया है, इसमें थोड़ा सा हम कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर एक नया सीखेंगे। एक सेट मेरे पास ए है जिसके पास कुछ एलिमेंट्स हैं, एक दूसरा है मेरे पास उसके पास भी कुछ एलिमेंट्स हैं। हमसे पूछा find the relation, find the number of relation from A to B. अगर हम इन दोनों सेट्स के बीच रिलेशन डेवलप कर रहे हैं तो कितने रिलेशन टोटल बन सकते हैं, मैं आपको समझाता हूं, आप ध्यान दीजिएगा। अगर मान लीजिए मेरे पास एक रिलेशन हमने एक्सप्लेन किया है, वो भी किसमें, दो सेट्स ए और बी के बीच में। मेरे पास एक सेट ए है, दूसरा सेट मेरे पास यहां पर बी है, मैंने इनके बीच एक रिलेशन डेवलप किया है। अब सपोज करिए मेरे पास एन ए, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स मींस हम कह सकते हैं कार्डिनल नंबर ऑफ ए, अगर सपोज करिए एम है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स बी में अगर सपोज करिए कुल मिला के एन है, तो हम कह सकते हैं number of relation, number of relation R of A to B will be two की पावर एम इंटू एन हो जाता है। मतलब आप इन दोनों नंबर्स का, कार्डिनल नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करेंगे और टू के बेस पर इसको हम लोग यहाँ पर रूट लगा देंगे, पावर लगा देंगे, जिससे हम नंबर ऑफ रिलेशन यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप इसमें अगर हम इस सेट ए की बात करें तो एन ऑफ ए यहाँ पर आपको टू दिया है, एन ऑफ बी हम देख रहे हैं यहाँ पर टू दिया है। अब हम लोग यहाँ पर नंबर ऑफ रिलेशन अगर बताना चाहें तो टू की पावर टू इंटू टू हो जाएगा, दैट मीन्स टू की power four means sixteen possible relations यहाँ पर टोटल डेवलप करे जा सकते हैं। तो कुल सोलह पॉसिबल रिलेशन यहाँ पर बन सकने की कंडीशन बनेगी। और कभी भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि नंबर ऑफ रिलेशन कैसे एक्सप्लेन करेंगे, तो दोनों के कार्डिनल नंबर के प्रोडक्ट को टू के बेस पर पावर बना दें, जो काउंटिंग आएगी वही आपके नंबर ऑफ रिलेशंस बन जाएंगे किसी भी पर्टिकुलर रिलेशन के लिए। आगे देखिएगा, अब जैसे देखिए एक क्वेश्चन और हम लोग यहां पर देख रहे हैं, determine the domain and the range of the relation are defined by. मेरे ख्याल से इसको भी आपको समझना होगा, मैं भी इसको एक्सप्लेन कर देता हूं, ये भी आपके लिए होमवर्क होगा, मुझे आप जरूर इसका एक्सप्लेनेशन दीजिए, आप सब लोग करके मुझे बताइए। मान लीजिए मुझे दिया है कि x, x प्लस फाइव, ये पेयर का सिस्टम है, x की value zero one two three four five है। अब आप ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए मैं जीरो लूंगा तो जीरो किसके साथ रिलेट होगा, zero plus five that means five के साथ रिलेट होगा। ऐसे अगर सपोज करिए आप वन लेंगे तो वन किसके साथ रिलेट होगा, वन प्लस फाइव मतलब सिक्स के साथ। क्या सिक्स मेरे साथ है? नहीं, तो सिक्स को हम लोग वन को कंसीडर ही नहीं करेंगे। अगर हम सपोज करिए टू लेते हैं यहां पर, तो आप अलग-अलग एलिमेंट्स को उठाकर सब्स्टिट्यूट करते जाइए, जो पॉसिबिलिटी बने अगर वह आपके कॉम्बिनेशन के अंडर आ रही है तो आपके रिलेशन में आएगी, अन्यथा नहीं आएगी। इसको आपको करना है।
दूसरा देखिए कहा x x cube, x is the prime number less than ten. अगर हम less than ten prime numbers की बात करें तो टू होगा, थ्री होगा, फाइव होगा, सेवन होगा। ये कुल चार प्राइम नंबर होंगे जो कि लेस देन टेन होते हैं। तो पेयरिंग किसके साथ, इसके साथ किसकी होगी, एट की, क्योंकि टू का होल क्यूब एट होता है, थ्री का ट्वेंटी सेवन होगा, फाइव का वन ट्वेंटी फाइव हुआ, सेवन का थ्री फोर्टी थ्री हुआ। तो आपने देखा कि टू का एट के साथ, थ्री का twenty seven, five one twenty five and seven three forty three के साथ यहाँ पर एक रिलेशन का ऑर्डर्ड पेयर डेवलप होगा। A B such that A belongs to natural number, A is less than five, B is equal to four. Natural number पांच से छोटे कौन कौन से होंगे, वन हुआ, टू हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, और बी हमेशा फोर रहेगा। तो ए का वन का फोर के साथ पेयर बनेगा, टू का भी फोर के साथ पेयर बनेगा, थ्री का भी फोर के साथ बनेगा और फोर का भी फोर के साथ यहाँ पर रिलेशन बनकर सामने आएगा। तो I hope ये चीजें आप समझ पाए हैं। मैं चाहता हूं कि इसको भी होमवर्क मिले और सभी लोग इसको प्रॉपरली कंप्लीट करके मेरे सामने इसको प्रेजेंट करें, मुझे बताएं कि आप सभी ने इसके कंप्लीटली किया है। I hope, देखिए एक लेवल तक चीजों को कंसीडर करना जरूरी होता है और उसके ऊपर की चीजों को समझने के लिए एक प्रॉपर समय लेने की जरूरत होती है। अगले टॉपिक को जिसमें हम प्रॉपर क्लासिफिकेशन इसके सभी टाइप्स को प्रॉपरली एक्सप्लेन करेंगे, वह मैं नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट कराऊंगा। होप सो आपने पूरे सेशन को अच्छी तरह से देखा होगा, सब कुछ समझा होगा। कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी, अ, ऐसी सिचुएशन जिसमें आपको किसी टॉपिक में कहीं कोई ऐसा डाउट लग रहा हो, आप मुझसे जरूर कह सकते हैं। I hope ये चीज़ें आप समझ पाए होंगे और आशा करता हूँ कि मैं समझा पाया होऊंगा। अगले टाइप में, अगले क्लास में जब मैं आऊँगा तो मैं आपके लिए इसके टाइप्स को एक्सप्लेन करूंगा और टाइप्स पे हम देख करके हम इस पर प्रैक्टिस सेशन भी कंप्लीट करेंगे। तो आज की इस क्लास के लिए इतना ही। Thank you so much.